आप सभी प्रिय दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है इस नए वीडियो में। आज हम बात करेंगे yes bank के बारे में और प्रशांत कुमार जी जो सीईओ और एमडी है yes bank के, उनका क्या प्लान है अपने स्ट्रेस एसेट्स को डील करने के लिए। देखिए, सबसे पहली तो बात यह है, एक लॉस मेकिंग यूनिट को पहले ही क्वार्टर में उन्होंने प्रॉफिट मेकिंग यूनिट में कन्वर्ट किया था, तो ये इस उनकी सराहना करनी पड़ेगी। अब दूसरी बात आपको समझनी है कि जैसे जैसे ये बैंक ऊपर उभरेगा, इनको अपने स्ट्रेस एसेट्स को कम करना है। और प्रशांत कुमार जी ने शुरू से कहा हुआ है कि आने वाले दो क्वार्टर के अंदर वो अपने स्ट्रेस, जो जीएनपीए एसेट का एक पैरामीटर होता है, वो 17 था, 17 से उसको 15 कर दिया। उन्होंने कहा है दो क्वार्टर के अंदर इसको सिंगल डिजिट में लेके आने का प्रयास करेंगे और इसके लिए उन्होंने कई मुहिम चलाई हुई है। पूरा विश्लेषण करेंगे और बताएंगे क्या है लेटेस्ट व्यूज, और साथ ही साथ में आपको बताएंगे ब्रोकेज हाउसेस ने क्या टारगेट बताए हुए हैं इसके, और वैल्यूएशन की दृष्टि से हमारा क्या पॉइंट ऑफ व्यू है। जो शुरू से पॉइंट ऑफ व्यू रखा है वही अभी भी हमारा पॉइंट ऑफ व्यू है। पूरा विश्लेषण करते हैं, आइए समझते हैं। सबसे पहले अगर हम पहली न्यूज के बारे में बात करते हैं तो देखिए, yes bank को लार्ज कैप की तरह से अब ट्रीट किया जा रहा है, तो वहां पर बैंकिंग सेक्टर के बड़े-बड़े दिग्गज अब इसमें लेंगे, म्यूचुअल फंड भी इसमें निवेश करेंगे, पर इनके पास में अभी स्ट्रेस एसेट्स काफी ज्यादा क्वांटिटी में। आइए चलकर उसका न्यूज का विश्लेषण करते हैं। तो देखिए, इन्होंने कहा है कि yes bank में करीब 28% के आसपास स्ट्रेस्ड एसेट है, जो कि मोर देन 1/4 है। इसका मतलब हर 4 लोन में से जो लोन दिया गया है उसमें से एक लोन उनका एनपीए की तरह से ट्रीट किया जा सकता है यहां पर। तो ये बड़ी खबर है, इसके चलते हुए ये हो सकता है थोड़ा सा नीजर्क रिएक्शन दिखाए। और साथ ही साथ में आपको ये भी समझना है लार्जर मार्केट कंटेक्स्ट में भी अगर स्टॉक मार्केट गिरेगा तो सारे शेयर गिरते हैं दोस्तों, और yes bank भी उससे बाहर नहीं निकलेगा। तो ये बात आपको समझनी है। यहां पर उन्होंने कहा था कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने कहा है कि जो हमारा कोविड की सिचुएशन है उसके चलते हुए बैड लोन्स जो हैं वो स्ट्रेस एसेट ऑफ 33% और बैड लोन जो है करीब करीब 16.8% के आसपास है। और as per SEBI guideline, RBI guideline, इन्होंने कहा है कि हो सकता है इन स्ट्रेस कंडीशन ये 20% तक भी ऊपर जा सकते हैं कुछ-कुछ बैंकों में। ऑन एवरेज तो कम रहेगा, बट yes bank क्योंकि उसके हायर एंड पे है तो यहां पर हो सकता है इसको थोड़ा सा डिले लगे इनको डील करने के लिए, क्योंकि अभी कोविड के बाद बहुत सारे बैड लोन सर्ज होंगे, क्योंकि जो हमारा फ्रीज पीरियड था जिसमें आप एनपीएस डिक्लेयर नहीं कर सकते थे वो अब खत्म होगा और उसके बाद में ये एकदम शूट अप होगा। तो ये थोड़ा सा एक नेगेटिव पॉइंट ऑफ व्यू हो सकता है यहां पर। A pool of stress asset Yes Bank has risen 28% और यहां पर क्वार्टर एंड की बात कर रहे हैं यहां पर, which makes about NPA of 15.38%। तो देखिए इसमें गिरावट तो आई है, 17% से 13% हुआ है, पर हो सकता है गिरावट टेम्परेरी हो, थोड़ा सा ऊपर बढ़े फिर उसके बाद में नीचे जाकर गिरे यहां पर। तो अभी यहां पर इनके जो स्ट्रेस एसेट की बात कर रहे हैं वो 48,000 करोड़ है, तो काफी बड़ी क्वांटम, क्वांटम के स्ट्रेस एसेट हैं इस हिसाब से देखें यहां पर। तो Account taken benefit of Supreme Court order, उसमें आउटस्टैंडिंग ड्यू थे जिसमें से of which restructuring invoke is only 1264। Same case standard accounting overdue थे जो, उसमें से स्टैंडर्ड इन्वोक किया गया वो 3050, 50% के आसपास। और यहां पर कोविड रिलेटेड रिस्ट्रक्चरिंग एडवांस वो सारे के सारे एज इट इज हैं, तो टोटल में से 18,000 में से 8,000 की रिस्ट्रक्चरिंग इन्वोक हो चुकी है, अभी रिमेनिंग की रिस्ट्रक्चरिंग नहीं हुई है। तो ये थोड़ा सा एक चैलेंजिंग पोजीशन बन सकती है इनके लिए यहां पर। तो ये आपको थोड़ा सा डिटेल में एनालिसिस करके समझना होगा। अब अगर हम बात करें यहां पर जिनका स्ट्रेस पोर्टफोलियो है which has not been tagged as NPA because of Supreme Court stay on asset clarification। तो हमने बताया था जैसे कोविड के चलते हुए अभी यहां पर मना किया हुआ है स्टे सुप्रीम कोर्ट की वजह से, तो ये एसेट भी इनके एनपीए में टैग हो सकते हैं जो कि एनपीए को शूट अप कर देंगे अप टू 20%। तो ये हो सकता है थोड़ा सा स्ट्रेस और बढ़े यहां पर इनके बुक पर, और हो सकता है इसको एक नेगेटिव तरह से देखा जाए स्टॉक परफॉर्मेंस के रेफरेंस में। We admit to the fact when there is an overall contraction in GDP of the country, it is beyond my comprehension to think that bank would not be able to be impacted. तो कह रहे हैं अगर पूरी कंट्री का ही जीडीपी खराब हो जाएगा तो बैंक को आप कैसे बाहर रख सकते हैं, बैंक भी कंट्री का पार्ट है एज पर प्रशांत कुमार जी। और वो कह रहे हैं कि ये आगे आने वाले समय में प्रोविजन जो रखा हुआ है उन्होंने, प्रोविजन कन्वर्जन रेशियो वो अच्छा है, that is a good point. 77% provision रखा हुआ है उन्होंने, और ये लोन अगर रिस्ट्रक्चर होता है या फिर फिर से इसको रिवाइवल आता है तो वो एक अच्छी पोजीशन होगी जिसमें 2800, अ, 2600 जो है कोविड रिलेटेड प्रोविजन उन्होंने ऑलरेडी बना के रखा हुआ है। The new NPA we are seeing due to COVID will not be sticky as old older NPA. तो क्योंकि ओल्डर एनपीए प्रॉब्लम थी, वहां पर बिजनेस फंडामेंटल प्रॉब्लम थी, अब यहां पर टेम्पररी प्रॉब्लम है जो आगे चलकर बहुत जल्दी रेक्टिफाई हो सकती है। ये थोड़ा सा एक पॉजिटिव पॉइंट ऑफ व्यू उनकी तरफ से आ रहा है। तो इस हिसाब से उन्होंने इसको अच्छी तरीके से अपने पॉइंट से निकाला है और कहा है कि ये हमारे पास में हो सकता है थोड़ा सा स्ट्रेस रहे। अब देखिए yes bank अपने रेवेन्यू बढ़ाने के लिए बहुत अच्छी कोलैबोरेशन कर रहा है। इन्होंने इंश्योरेंस सेल करना शुरू कर दिया yes bank ने, एसबीआई का और एचडीएफसी का, और मर्चेंट के साथ में पार्टनरशिप कर रहे हैं। कस्टमर्स को मल्टीपल ऑफर दे रहे हैं, अगर आप उनका क्रेडिट कार्ड यूज करेंगे तो उनको डिस्काउंट ऑफर मिलेगा। अब अगर yes bank की हम देखें तो पेलेस कॉन्टैक्टलेस उन्होंने किया हुआ है ताकि आप आराम से कोविड से रिलेटेड इंपैक्ट ना हो। सेल्स मैनेजमेंट की अगर देखी जाए बात यहां पर, तो सेल्स फोर्स जो है वो एक बढ़िया प्रोविजन बनाती है उनको, ताकि सारी सेल्स रिलेटेड एक्टिविटीज उनकी एक ही जगह पर रहें। डिजिटाइजेशन होगा तो उससे एफिशिएंसी आएंगी और loan turn around time TAT जिसको बोलते हैं वो भी अच्छा होगा, जो कि इनके लिए लॉन्ग टर्म में कस्टमर अगर अच्छा काम करेगा, देखेगा, पसंद करेगा बैंक को, तो उनकी ग्रोथ बढ़ेगी ही बढ़ेगी यहां पर और शेयर मार्केट उसको अच्छा पसंद करेगा। अब चलते हैं न्यूज नंबर 2 के लिए। तो देखिए ब्रोकरेज हाउसेस का क्या व्यू चल रहा है यहां पर। सबसे पहले अगर हम बात करें पहले ब्रोकरेज हाउस का, तो उसमें इन्होंने बताया है कि जो टारगेट दिए हैं थोड़ा सा अपना <clears throat> अचीवमेंट टारगेट को नीचे कर दिया है। पहले जो टारगेट रखा था उसको हटाकर अब उन्नीस रुपए का टारगेट बना दिया है। Investec cut their target price. तो अब यहाँ से क्या होगा, थोड़ा सा जब नेगेटिव व्यूज आते हैं तो कंपनीज उनके टारगेट को नीचे कर देते हैं और उससे स्टॉक मार्केट में छोटा सा एक नेगेटिव व्यू बन जाता है। देखिए उन्होंने reported standstill SMA two numbers which are in line with previous expectations of 6% slippage and 5% restructuring to fully account for legacy and COVID related stress. इसका मतलब यह हुआ कि जो अलग-अलग कैटेगरी होती है SM1, SM2, उनके नंबर पहले लाइन के एक्सपेक्टेड के अकॉर्डिंगली 6% ही है और रिस्ट्रक्चरिंग जो की जाएगी वो वहाँ पर कोविड रिलेटेड स्ट्रेस के लिए वो 5% के आसपास रहेगी। <clears throat> SMA 1 जो है वो 5.7%, Excel excluding exclusive restructuring inclusion above. तो ये भी इनके हिसाब से पीयर बैंक की अगर देखें तो 3 से 5% के आसपास है, इनका थोड़ा सा हायर रेंज में रहता है ये चीज। तो इसलिए इन्होंने इसको थोड़ा सा नेगेटिव व्यू बनाकर यहाँ पर अपना टारगेट जो है उन्नीस रुपए का रखा है कंपैरेटिवली। और दोस्तों अगर आपने हमारा चैनल शुरू से देखा है तो दो हमने रेंज बताई थी, उन्नीस रुपए अपर रेंज और तेरह रुपए लोअर रेंज। काफी दोस्तों ने इसको उन्नीस रुपए के ऊपर बेचा है हमारे चैनल को सुनकर। आप प्लीज एक बार कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा क्या आपने हमारे चैनल को पहले से सब्सक्राइब किया हुआ है और क्या आपने उन्नीस रुपए के आसपास इसमें प्रॉफिट बुक किया है। देखिए अभी ये पंद्रह रुपए के आसपास आने की बात कर रहा है और यहाँ से अगर हमें दोबारा खरीदना है तो हम यहाँ पर तेरह और पंद्रह की रेंज में ही खरीदेंगे, इसके ऊपर हम नहीं खरीदेंगे इस बैंक को। यह हमारा पॉइंट ऑफ व्यू है, आपको जैसा करना है, आपका पैसा है, आपको प्रॉफिट मिलेगा आपको मिलेगा, आपको लॉस मिलेगा आपको मिलेगा। That is your point of view. हम यहाँ पर अपना एक्सप्रेशन रख रहे हैं point of view, and I believe अगर आपको अच्छा लगेगा तो आप उसको लाइक करेंगे। बहुत सारे दोस्त हैं जो सिर्फ ये सुनना चाहते हैं कि कल ही yes bank पचास रुपए हो जाएगा। हमारा, हम क्षमा चाहते हैं, हम ऐसी प्रिडिक्शन नहीं करते हैं क्योंकि वो गलत रहती है, गलत सेंटिमेंट्स के साथ हम यहाँ पर बात नहीं करेंगे किसी के भी। तो ये एक क्रेडिट लॉस की वजह से इनका आगे आने वाले समय में रिवर्सल की वजह से उन्होंने अपना टारगेट को रिड्यूस कर दिया है यहाँ पर। अब दूसरे ब्रोकरेज हाउस के पास भी आनंद राठी की अगर बात करें तो आनंद राठी ने उन्होंने सेल रेटिंग मेंटेन किया और वो कह रहे हैं टारगेट इसका चौदह रुपए के आसपास है। तो देखिए अभी यहाँ से पंद्रह रुपए से नीचे गिरकर चौदह रुपए के आसपास आ सकता है क्योंकि एनपीए जो है वो अभी रिकॉग्नाइज नहीं हुए सारे के सारे और असेट क्वालिटी जो है वो यहाँ से अभी इंप्रूव होने के बजाय थोड़ा सा टाइम लगेगा इसको फर्दर इंप्रूवमेंट के लिए। तो यहाँ पर स्ट्रेस पाइपलाइन की अगर बात करें तो वो 185 बिलियन है, almost twice as much as Q2 financial year 21। तो अभी यहाँ से पहले जो कोविड से पहले की लेवल थे उसके कंपैरिजन में दुगनी स्ट्रेस लेवल हो चुकी है यहाँ पर, जिसकी वजह से ये Price थोड़ा सा और नीचे गिरने की उम्मीद कर रहे हैं आनंद राठी।
यहां पर अगर हम दूसरी बात को देखें तो इनके आउटस्टैंडिंग एसएमए वन जो है वो करीब करीब 123 बिलियन है, जो कि also is a challenge for the bank. तो ये स्ट्रेस एसेट की वजह से आगे आने वाले समय में थोड़ा सा स्लिपेज रहेगा बैंक में। कलेक्शन एफिशिएंसी, यहां इनकी मैनेजमेंट की तारीफ करनी पड़ेगी, जो कि आगे आने वाले समय में अपने रियल एस्टेट और हॉस्पिटलिटी सेक्टर की वजह से दो मेजर स्ट्रेस एरिया है जहां पर उनकी कलेक्शन इतनी ज्यादा एफिशिएंसी नहीं है। उसके अलावा ज्यादातर जगह पर उन्होंने बहुत अच्छी तरह से अपना कलेक्शन का काम किया है। अब नेगेटिव अर्निंग हो सकता है कि यहां पर जो प्रॉफिटेबिलिटी आ रही है इन स्ट्रेस एसेट और स्लिपेज की वजह से वो प्रॉफिटेबिलिटी भी थोड़ी सी नीचे को गिरे। अगर नेगेटिव नहीं होती है तो हो सकता है थोड़ा सा नीचे को जाएगी। तो ये थोड़ा सा एक चैलेंजिंग एनवायरनमेंट है जो कि आपको समझना है, देखना है और उसके हिसाब से फिर आपको अपना एक्शन लेना है। टेक्निकल्स अगर देखे जाएं तो देखिए Yes Bank का टेक्निकल व्यू हम तीन की पैरामीटर के साथ एनालाइज करेंगे और बताएंगे आपको कि उसमें क्या हो सकता है। सबसे पहले अगर हम इंटरडे का चार्ट देखें, पांच मिनट के चार्ट के बेसिस पर एक बड़ी रेड कैंडल बनी है और इसमें यहां से मॉर्निंग में थोड़ा सा अप मूवमेंट दिखाया था जो कि हाई बनाया सोलह रुपए तीस पैसे और लो बनाया पंद्रह रुपए पचासी पैसे, बंद होते होते सोलह रुपए के आसपास बंद हुआ है। तो अभी सोलह रुपए के आसपास चल रहा है। यहां पर एक पैटर्न जो बन रहा है यहां पर ऊपर के लेवल से देखिए बीस रुपए के आसपास हमने उन्नीस रुपए के आसपास यहां से बेचना शुरू किया था। सेकंड डे और थर्ड डे पर हमने बेच दिए थे अपने शेयर्स जितने भी थे हमारे शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग के लिए, सारे के सारे हमने अपने एग्जिट कर लिया है और अभी तक हमने दोबारा से एंट्री नहीं की है क्योंकि एक बार ये पंद्रह रुपए के आसपास आया, यहां से बाउंस बैक लिया, जब तक हमारा तेरह और पंद्रह की रेंज में नहीं आएगा, ये हमारी रेंज है जिसमें हमको यहां पर अपना स्टैगर्ड मैनर में खरीदेंगे। हम अपने चैनल पर आपको बताते रहेंगे जब जब हम कर रहे हैं। और अगर आप हमारी पेड मेंबरशिप चाहते हैं जिसमें हम आपको एग्जैक्टली ट्रेड पहले कराते हैं before it can become public, तो आप हमारे को ज्वाइन कर सकते हैं, but with that is with the fee. अब यहां से क्या हो सकती है आगे की रणनीति, क्या होंगे सपोर्ट के लेवल्स यहां पर। तो अगर आप देखें यहां पर जो इन्होंने यहां से बाउंस शुरू किया था उसको अगर चार्ट पर निकालेंगे तो सबसे पहला रेजिस्टेंस होगा सत्रह रुपए अट्ठावन पैसे, जो इसने बखूबी निभाया है यहां पर। अब जो एक मेजर सपोर्ट है दोबारा अगर आता है यहां पर तो पंद्रह रुपए पचास पैसे के आसपास सपोर्ट है। एक बार पंद्रह रुपए पचास पैसे टूटा तो हमारे हिसाब से ये तेरह रुपए की तरफ को हेड करेगा, ये वहां पर फिर सपोर्ट लेगा, अपनी लॉन्ग टर्म का सपोर्ट वहीं पर है। अब अगर बुलिंजर बैंड को देखें तो बैंड ने काफी नीचे की तरफ को झुकाव रखा हुआ है और यहां से आगे और हो सकता है थोड़ा सा नीचे की तरफ को जाए। यहां पर super trend already sell signal दिया हुआ है और आरएसआई का लेवल 41 के आसपास है, तो उसको और भी नीचे जा सकता है अभी यहां पर Yes Bank. तो ये एक प्रपोजिशन है जिसके चलते हुए अगर आपको अपना पोर्टफोलियो को थोड़ा सा एडजस्टमेंट करने का मौका मिलता है तो हमारी सलाह है इसमें कभी शर्माना नहीं चाहिए।
प्रॉफिट बुक रिलेटिवली कर लेना चाहिए। अगर आप चैनल देखें तो क्लियरली यहां से एक डाउनवर्ड चैनल चल रहा है जिसका नेक्स्ट टारगेट हमारे हिसाब से आने वाले समय में तेरह रुपए के आसपास बनता है यहां पर। तो टेक्निकली अभी थोड़ा सा नेगेटिव व्यू चल रहा है। Please consult your financial advisor before investing in trading. अब अगर हम देखें profit booking, definitely profit booking होगी यहां पर। और ये स्लाइड हमारी एज इट इज है। पिछले जो वैल्यूएशन होती है दोस्तों, स्टॉक मार्केट हो सकता है शॉर्ट टर्म में थोड़ा बहुत तेजी से ऊपर चला जाए, बहुत तेजी से नीचे चला जाए, बट जो स्टेबल जोन आता है वो स्टॉक मार्केट वहां पर रहेगा। उन्नीस रुपए पर सेल कीजिएगा, तेरह रुपए पर के आसपास बाय कीजिएगा। और ऐसा नहीं कि एग्जैक्टली उन्नीस पर ही सेल करना है, आपको स्टैगर्ड मैनर में सेल करना होता है और स्टैगर्ड मैनर में ही बाय करना होता है इस तरह के लेवल पर। वैल्यूएशन की दृष्टि से अंडर वैल्यू वो रेंज है जहां पर अगर कभी ये स्टॉक आए तो लपक के खरीद लेना दोस्तों, दस रुपए के नीचे हमारी उम्मीद नहीं है कभी आएगा। फेयर वैल्यू रेंज है जहां पर काफी समय ये घूमेगा बारह रुपए से सत्रह रुपए के बीच में। और ओवर वैल्यू वो रेंज है जहां पर अगर कभी आए इस क्वार्टर में या अगले क्वार्टर में तो आपको थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग करना चाहिए उन्नीस रुपए से तीस रुपए के बीच। दोस्तों अगर वीडियो में दी हुई इंफॉर्मेशन अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा और हमारे हिसाब से आने वाले तीन साल में आप पेशेंटली वेट करेंगे तो इसका टारगेट पचास रुपए है। अपना समय देने के लिए धन्यवाद। और अगर आप हमारी टेक्निकल वर्कशॉप ज्वाइन करना चाहते हैं, दस हजार रुपए में फ्यूचर एंड ऑप्शन की वर्कशॉप और बेसिक टेक्निकल वर्कशॉप छह हजार रुपए में, तो मेल ड्रॉप कर सकते हैं। इसके साथ में आपको हमारे साथ ट्रेड।